हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel exam for you में। गाइस आज है एक अप्रैल और एक अप्रैल की आपकी जितनी भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बन रही है एमपी यानी मध्य प्रदेश की, इस वीडियो में मैं आपको कवर कराऊंगा, तो आप वीडियो के साथ एंड तक जरूर बने रहना। जो भी बच्चा नया है और एमपी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहा है, वीडियो को एंड तक जरूर देखते हुए चलना, क्योंकि यहाँ से करंट अफेयर के क्वेश्चन आपके तीन से चार हर एक एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो जल्दी से एग्जाम फॉर यू चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑन कर लेना, ताकि आपको यहाँ पर डेली करंट अफेयर देखने को मिलती रहे। गाइस हमारा टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप दोनों हैं, दोनों का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाकर आप ज्वाइन कर सकते हैं और पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। गाइस आज का सुविचार है, किसी को हरा देना बेहद आसान है, लेकिन किसी को जीतना बेहद मुश्किल। तो ये आज का आपका सुविचार है। तो देख लेते हैं गाइस आपकी एक अप्रैल की क्या क्या इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बन रही है एमपी की। पहला सवाल है, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री ने देशव्यापी विरोधी के बाद न्यायिक सुधारों को स्थापित करने की घोषणा की है? तो इजराइल के जो प्रधानमंत्री हैं उन्होंने देशव्यापी विरोध के बाद न्यायिक सुधारों को स्थापित स्थगित करने की घोषणा की है। आपका राइट आंसर है इजराइल। नेक्स्ट है, हाल ही में कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस के लिए ब्याज दर बढ़ बढ़ाकर कितने प्रतिशत कर दी है? तो ये अभी आठ पॉइंट एक पाँच प्रतिशत कर दिया ब्याज दर बढ़ाकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व बैंक ने किस राज्य की बाढ़ प्रबंधन परियोजना के लिए एक सौ आठ मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? तो असम के असम राज्य को जो है बाढ़ प्रबंधन परियोजना के लिए एक सौ आठ मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है। आपका राइट आंसर है अभी विश्व बैंक ने असम को दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहा होपी किस देश में रहने वाले लोगों का एक जातीय समूह है? तो होपी जो अभी चर्चाओं में रहा है ये अमेरिका का एक जातीय समूह है। आपका राइट आंसर है अमेरिका। गाइस वीडियो हेल्पफुल हो रही है तो जल्दी से सभी लाइक और सब्सक्राइब करते हुए जरूर चलें एग्जाम फॉर यू चैनल को, बेल आइकन को ऑन कर लेना ताकि आपको यहाँ पर डेली करंट अफेयर देखने को मिलती रहे। नेक्स्ट है, हाल ही में गेटवे ऑफ इंडिया से एलिफेंटा गुफाओं तक तैरने वाले पहले व्यक्ति कौन बने हैं? तो कृष्ण प्रकाश आईपीएस अधिकारी जो है ये बने हैं। कहाँ से कहाँ तक? गेटवे ऑफ इंडिया से एलिफेंटा गुफाओं तक तैरकर पार करने वाले व्यक्ति पहले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने सिलिकॉन वैली बैंक का अधिग्रहण किया है? तो फर्स्ट सिटीजन बैंक ने किसका अधिग्रहण किया है? सिलिकॉन वैली बैंक का अधिग्रहण किया है। आपका राइट आंसर है फर्स्ट सिटीजन बैंक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, हाल ही में हमजा यूसुफ किस देश के प्रथम मंत्री चुने गए हैं? तो स्कॉटलैंड के स्कॉटिश नेशन पार्टी से चुने गए हैं हजमा हमजा यूसुफ प्रथम मंत्री चुने गए हैं स्कॉटलैंड के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एनडीटीवी ने किसे गैर कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया है? तो यूके सिन्हा को किया है अभी एनडीटीवी ने अपना गैर कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया है। आपका राइट आंसर है गाइस।
गाइस वीडियो हेल्पफुल हो रही है तो जल्दी से सभी लाइक और सब्सक्राइब करते हुए जरूर चलें। डेली करंट अफेयर देखने के लिए बेल आइकन को ऑन कर लेना ताकि आपको यहाँ पर डेली करंट अफेयर देखने को मिलती रहे। एमपी गवर्नमेंट एग्जाम की जो भी तैयारी कर रहा है सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के कृत्रिम लक्ष्य पर सुपरसोनिक एंटीशिप मिसाइल दागी है? तो रूस ने अभी जो है मिसाइल दागी है एंटी शिप। नेक्स्ट है, हाल ही में किसने लद्दाख साहित्य सम्मेलन के तीसरे संस्करण का उद्घाटन किया है? तो बीडी मिश्रा ने किया है अभी लद्दाख साहित्य सम्मेलन के तीसरे संस्करण का उद्घाटन। आपका राइट आंसर है बीडी मिश्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इनोसेंट वारिद थक्के थला का पिचहत्तर वर्ष में निधन हुआ है, वह कौन थे? वे एक मलयालम अभिनेता थे। आपका राइट आंसर है इनोसेंट वारिद थक्केथेला। आपका राइट आंसर है ये एक मलयालम अभिनेता थे। तो गाइज ये थी आपकी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 1 अप्रैल की जो मैंने आपको इस वीडियो में कवर कराई है। अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल हुई है तो फटाफट से सभी लाइक कर दें, अपने सभी दोस्तों के पास शेयर भी कर दें। और अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, एग्जाम फॉर यू चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑन कर लेना ताकि आपको यहाँ पर डेली करंट अफेयर देखने को मिलती रहे। आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप दोनों ज्वाइन कर सकते हैं गाइस, दोनों का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं और पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। करंट अफेयर के आपके क्वेश्चन हर एक एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे आप एमपी में किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम दे लीजिए, कोई भी एमपी का, सभी में करंट अफेयर के क्वेश्चन जरूर आते हैं। तो गाइज इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।